हाँ तो दीपावली के एक दिन के पहले की ये बात है कि आज Yasoda महारानी के बारे में Yasoda क्या कर रही हैं, सुखदेव गोस्वामी बताना चाहते हैं। तो श्री शुक उवाच, शुकदेव गोस्वामी बोल रहे हैं, मैं दोनों लैंग्वेजेस में खोल देता हूँ। एकदा गृहदासीसु Yasoda नंद गेहिनी कर्मणांतर नियुक्त नियुक्तासु निर्मंथ स्वयं दधि। तो बोल रहे हैं गृहदासीसु, एक दिन क्या हुआ, Yasoda ने अपने घर की जितनी दासियाँ थी उनके कर्म को उन, उनको छुट्टी दे दी और खुद जो दासियों का जो कर्म था, ये जो उनकी सेवा थी, दधि मंथना, निर्मंथन स्वयं दधि, खुद दधि, दधि मतलब दही, उस दही को मंथने का कार्य उन्होंने स्वयं शुरू करना चाहा, हाँ, खुद करना चाहा। यानी कि Yasoda महारानी के घर में बहुत बहुत नौकर रहे होंगे, इससे हम समझ सकते हैं। और वैसे भी अगर आज भी आप जाएँगे, नंदगांव जाएँगे, ब्रज में जाएँगे, तो नंद पर्वत के ऊपर स्थित है नंद बाबा का महल, तो उससे आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा वो इलाका रहा होगा। हालाँकि ये जो घटना हो रही है ये गोकुल में हो रही है। अभी भगवान गोकुल छोड़ के नहीं गए हैं। जो महावन का इलाका है गोकुल का, यानी कि यमुना के पूर्वी तट पे, वहाँ पे ये घटना हो रही है। अभी भगवान नंदगांव नहीं गए हैं, गोकुल में ही रहते हैं। लेकिन आज अगर आप गोकुल जाओगे तो गोकुल में अब उतने बड़े बड़े आपको वन, उतना बड़ा बड़े आपको बिल्डिंग्स नहीं मिलेंगी। कुछ मिलेगा चौरासी खंबा वगैरह कुछ जगह, लेकिन उतने बड़े बड़े भवन आज नहीं है, तो अंदाजा लगाना मुश्किल है। फिर भी अभी भी अगर आप नंदगांव जाओ तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितना बड़ा घर रहा होगा नंद बाबा का, श्री कृष्ण का। हम्म। तो यहाँ कह रहे हैं कि घर की सारी दासियों को Yasoda ने छुट्टी दे दी, हाँ, और दही बंधने लगी, मंथने लगी। हम्म। और क्या करती थी दही मंथते मंथते क्या करती थी? देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। दही तो हर व्यक्ति मंथ ही रहा है, लेकिन कर क्या रहा है? यानी यानी ही गीतानी तद बाल चरितानी चा दधि निर्मंथने काले स्मरंती तानी अगायता। जैसे जैसे वो दही को मंथन कर रही थी, साथ साथ में गीत गा रही थी। हम्म। बहुत नेचुरल है, हम सब कोई कई बार कई कार्य करते हैं तो गीत गाते हैं, है ना। लेकिन ये जो महिला है, ये जो Yasoda महारानी है, ये कौन से गीत गा रही थी? ये बॉलीवुड हॉलीवुड के गीत नहीं गा रही थी, ये गा रही थी तद बाल चरितानी चा, अपने ही बालक के चरित्र को गा रही थी, खुद के बालक के ही चरित्र को वो गा रही थी। और स्मर स्मृतानी, उसी को स्मरण कर रही थी, क्या क्या मेरे बालक ने किया है, उसी को वो स्मरण कर रही थी। तो ट्रांसलेशन में श्रील प्रभुपाद बता रहे हैं, शुकदेव गोस्वामी ने कहा, आ, तो अपने जितने भी दासियों को उन्होंने अलग अलग कामों में लगा दिया, लेकिन मंथन का काम स्वयं करने लगी, है ना? और कई को छुट्टी भी दे दी, ऐसे आचार्य लोग बताते हैं। और दही मनते समय वो अपने बालक की गतिविधियों को स्मरण कर रही थी और अपने ही तरीके से उन्होंने कई गीत बनाए जिनको वो आनंद पूर्वक गा रही थी। हम्म, इस प्रकार से बताया गया। तो <clears throat> यहाँ पे हमें समझना पड़ेगा कि Yasoda की स्थिति क्या है। तो Yasoda मतलब क्या होता है? दा मतलब देने वाला। ब्रज में सभी लोग देने वाले होते हैं। तो Yasoda मतलब यश देने वाली, जो यश देती हैं उसको Yasoda बोलते हैं। ऐसे ही राधा रानी की माता का नाम है कीर्तिदा। कीर्तिदा मतलब जो कीर्ति देती है। हम्म, वही बात है कीर्ति यश। हाँ। ऐसे ही राधा रानी की दादी का नाम है सुखदा, जो सुख देती हैं। तो Yasoda केवल और केवल अपने बालक के प्रति पूरी तरह समर्पित थी, पूरी तरीके से। तो ऐसा नहीं है कि वो तो हाँ मैं तो भगवान की, वो तो ये नहीं जानती थी, वो तो ये नहीं मानती थी कि कृष्ण भगवान है। लेकिन फिर भी Yasoda ऐसे नहीं कि आराम से आठ बजे उठ रही है, नौ बजे उठ रही है, नहीं। आज भी आप जाएँगे, अभी आज का तो पता नहीं, कुछ समय पहले तक अगर आप जाएँगे तो गाँव में स्त्रियाँ बहुत जल्दी उठ जाती हैं, पाँच बजे तक तो उठ ही जाती हैं और घर के काम शुरू कर देती हैं। तो ऐसे Yasoda महारानी भी ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाती थी, चार बजे साढ़े तीन बजे उठ जाती थी। तो उठ के करती क्या थी? तो ऐसा बताया जाता है कि नंद बाबा के पास नौ लाख गायें थी, नाइन लाख काउस। बल्कि राधा रानी के पिता श्री वृषभानु के पास ग्यारह लाख गायें थी। तो नंद बाबा के पास लाखों गायें थी। अगर आप गोकुल भी जाएँगे तो जहाँ पर ये लीला हुई है, हाँ, जहाँ पे भगवान को बांधा गया उल्लक में, उसके पास में ही ऐसे बताया जाता है कि यहाँ पे नंद बाबा की गो गौशाला थी। तो काफी दूर है वो घर से। तो नौ लाख गायों में 108 गाय खास थी। तो ये जो नौ लाख गायें हैं, इनका तो बहुत अच्छे से देखभाल होता ही था, फिर भी इसमें 108 गायें ऐसी थी जिनको विशेष प्रकार की मुलायम घास खिलाई जाती थी, है ना। जैसे जो लोग गौशाला में कार्य किए हैं, गाय पालना थोड़ा बहुत जानते हैं, वो जानते हैं कि घास घास तो एक चीज होती है, उसके बाद कई प्रकार के प्रोटीन्स और कई प्रकार के विटामिन्स खिलाने पड़ते हैं गायों को। अगर आपको उनको तंदुरुस्त करना है या गाय प्रेग्नेंट है तो खली चापड़ खिलाना पड़ता है, और आपका जितना बजट है उसके अनुसार आप अलग-अलग चीजें खिला सकते हैं। हम्म। तो ये उन 108 गायों की विशेष देखभाल की जाती थी। इन 108 गायों को बोलते हैं सुरभि गाय। हम्म। इनको बहुत विशेष इनका ध्यान रखा जाता था। कई लोग तो ऐसे बताए हैं, कई भक्तगण इस तरीके से वर्णन करते हैं कि इन 108 गायों को, को जो है, इनके बछड़ों को पहले तो भरपेट खिलाया जाता था अपनी माँ का दूध, और फिर दूसरे दूध भी दिया जाता था एक्स्ट्रा।
एनीवे anyway, जो भी बात हो, यानी 108 इन गायों का बहुत ध्यान दिया जाता था। और इन 108 में के बाद भी उन 108 में से आठ गायें बहुत ज़्यादा विशेष थी। उन आठ गायों का नाम बोलते हैं पद्मगंधा। ये पद्मगंधा गाय की खासियत क्या है? नाम से ही पता चल रहा है। गंधा मतलब गंध, सुगंध। तो इसकी सुगंध थी पद्म के समान, लोटस फ्लावर के समान, कमल के पुष्प के समान। जब कमल का पुष्प अपने अपनी तीव्रता पे होता है, अपनी मैच्योरिटी पे होता है तो उससे जो सुगंध आती है, उस प्रकार की सुगंध आती थी इस दूध से, इसलिए इसे बोलते पद्मगंधा। हाँ जैसे अगर आप महाभारत भी थोड़ा बहुत पढ़े हैं तो आप जानते होंगे, महाभारत में एक पात्र है जिसको बोलते हैं पद्मगंधा, है ना? आ, क्या नाम है उनका? शांतानु की दूसरी पत्नी का नाम क्या था, मैं भूल गया एग्जैक्टली। किसी को याद है क्या? धृतराष्ट्र की माता, ये सब, आई मीन माता नहीं, माता की भी माता, मुझे अभी एकदम से याद नहीं आ रहा। वो मछुआ मछुआरे की जो पुत्री थी तो उसको भी पद्मगंधा बोलते थे। एनीवे, सो इस प्रकार से, अच्छा कुछ कुछ लोगों ने चैट बॉक्स में शायद कुछ लिखा हो सकता है, उनको पता हो, चलो चेक कर लेते हैं, क्योंकि मुझे एकदम से क्लिक नहीं कर रहा है। Just a second. Satyavati, yes, thank you, thank you. हाँ, सत्यवती, सत्यवती का नाम भी पद्मगंधा था। उनकी सुगंध, उनकी एक्चुअली बहुत दुर्गंध थी। हाँ, उनकी शरीर से मछली की बू आती थी, पर जब वो मिली पाराशर मुनि से, वेद व्यास जी के पिताजी पाराशर मुनि से, तो पाराशर मुनि ने उनको ये वरदान दिया कि तुम्हारी जो दुर्गंध है वो सुगंध में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये पद्मगंधा। तो ऐसे ये आठ गायों को बोला जाता है पद्मगंधा। और ये आठ गायों की सेवा या इन आठ गायों को खिलाना पिलाना, उनका ध्यान रखना और उनसे गाय, उन उन गायों का दूध निकालना, ये काम केवल और केवल Yasoda महारानी करती थी, केवल Yasoda महारानी करती थी। और इन आठ गायों का दूध केवल श्री कृष्ण के लिए था, कृष्ण के अलावा किसी को भी वो दूध नहीं दिया जाता था। केवल कृष्ण की उससे दूध बनाना, दही बनाना, माखन बनाना, जो भी बनाना है, वो इन आठ गायों का केवल और केवल कृष्ण के लिए डेडिकेटेड थी। तो ये था कृष्ण के लिए डेडिकेशन Yasoda नंद महाराज का, कि अपनी बेस्ट गायों में से 108 गायें और उनकी भी अंदर भी जो आठ गायें हैं वो कृष्ण की सेवा में थी, है ना। तो ये उनका एटीट्यूड था, ये उनका भक्ति का भाव था कृष्ण के प्रति। भक्ति यानी कि उनका सेवा भावना थी कृष्ण के प्रति। तो इतनी सुबह उठ जाती थी। अगर आपने कभी किसी गाय को दूध धोया है तो आपको अंदाजा हुआ कि काफी समय लगता है दूध निकालने में। जैसे जब मैं गौशाला में था तो हम लोग अगर हमें आठ गाय करनी है तो आराम से ये अगर एक आदमी को करना है तो आराम से दो घंटा लग जाएगा, है ना, अगर सब कुछ करते करते।
तो ये आठ गाय यशोदा महारानी को करनी है। चलो मान लेते हैं उनकी स्पीड बहुत अच्छी थी, एफिशिएंसी थी, पर कई घंटे लगते होंगे, हैवी वर्क था ये, है ना, ये हैवी वर्क है, थकाने वाला काम है। हाथ एकदम, मैंने भी एक दो बार ट्राई किया पर हमसे नहीं बनेगा, जो लोग जो लोगों की प्रैक्टिस नहीं है वो नहीं कर पाएँगे, बहुत थकाने वाला काम है। तो यशोदा महारानी भी बहुत मेहनत करती हैं। तो जो ये लोग, कोई ये सोच सकता है कि भक्ति भक्ति योगी तो आलसी होते हैं, या भक्ति योगी जो है उनका तो क्या है, बस खाना पीना है, थोड़ा हरे कृष्णा करना है, नहीं। प्रभुपाद ने कहा था how much we work you can't do. एक भक्ति योगी जो होता है वो एक साधारण व्यक्ति से अधिक कार्य करने की क्षमता रखता है, लेकिन वो कार्य केवल भगवान की प्रसन्नता के लिए करना चाहता है, सांसारिक उपलब्धि के लिए नहीं। हनुमान ने जो किया कितने लोग कर सकते हैं? हनुमान जी ने जो करके दिखाया, पर्वत उठा के ले आए, कितने लोग कर सकते हैं, है ना? तो यशोदा महारानी इस चीज को दिखा रही हैं। तो हमको भी, हम लोग तो केवल साधक भक्त हैं, तो हमें समझना है कि जो नित्य सिद्ध हैं यशोदा की तरह, जो शुद्ध भक्त हैं, वो इतनी मेहनत कर रहे हैं, सुबह उठ के भजन में लग रहे हैं। भजन मतलब भगवान की सेवा। भजन का ये मतलब नहीं होता कि केवल भगवान का नाम गाना। भज का मतलब होता है सेवा। भज धातु का एक्चुअली मतलब है सेवा। तो जो भी सेवा हो गुरु ने बताई है। कई बार गुरु ऐसा आदेश देते हैं, मंदिर में ऐसी सेवा होती है कि सुबह सुबह आपको आपको जप नहीं कर सकते आप, आपको कुछ अलग सेवा होगी, है ना? जो लोग किचन डिपार्टमेंट में वो लोग जानते हैं, सुबह सुबह कुकिंग शुरू करनी पड़ती है। या मान लो जैसे गौशाला में आप हैं तो आपको साढ़े छह बजे पहुंचना पड़ेगा, उसके बाद आप जब आप सब बाद में देखा जाएगा, है ना? तो ऐसे जो भी सेवा गुरु की तरफ से या भगवान की तरफ से हमको मिलती है वो भजन है। तो वो करने का हमें उत्साह होना चाहिए यशोदा की तरह, तब हम यशोदा की तरह हमें कृष्ण मिलेंगे। आराम से सोते रहेंगे जब तक सूर्योदय नहीं होगा <laughs> और कई बार तो आठ बजे तक दस बजे तक तो बड़ा बहुत मुश्किल है भगवान को पाना। तो यशोदा इतनी मेहनत करती थी। तो एक दिन यशोदा ने स्वयं दही मंथने का सोचा। क्यों सोचा? क्योंकि अभी तक देखिए तीन साढ़े तीन साल गुजर चुके हैं, यशोदा बहुत बार सुन चुकी थी कि मेरा लाला, मेरा बेटा कृष्ण दूसरे के घर में जा जाके दही माखन चुराता है। बहुत लोग कंप्लेन कर चुके थे, पहले इनडायरेक्टली फिर डायरेक्टली, बहुत सी ऐसी घटनाएं हो चुकी थी। तो जशोदा को अभी लगने लगा था, हो सकता है कि हमारे घर में माखन जो है वो अच्छे से नहीं बनता, हो सकता है कि मेरी दासियां माखन अच्छे से नहीं बनाती हैं। हम्म। इस कारण से कृष्ण जो है दूसरी ओर, दूसरे के घर की ओर लालायित होता है। तो आज मैं खुद इतने अच्छे से दही बनाऊंगी, आके चल के माखन बनाऊंगी कि कृष्ण को कहीं और जाने की इच्छा ना हो। तो ये विचार मन में रखकर हाँ, यशोदा महारानी आज खुद वो कार्य करने जा रही हैं जो सामान्य तौर पे दासियां करती हैं। एक बड़ी, मतलब हमें समझना पड़ेगा, नंद बाबा एक राजा हैं। नौ लाख गायें आज की डेट में होना, एवरेज गाय की कीमत एक लाख रुपए तो पड़ती है, एक डिसेंट गाय। <laughs> तो अगर आप आज के कैलकुलेशन से भी देखें so is a very wealthy person, है ना। तो कहने का मतलब है, और ये सब तो सुरभि गाय हैं, ये सब कोई साधारण गाय भी है नहीं।
तो यानी कि एक एक गाय जो है आपकी सारी इच्छा पूरी कर सकती है, कल्पतरु के समान है। तो यानी यशोदा महारानी बहुत ऊँचे ओहदे पे थी, लेकिन फिर भी स्वयं ये कार्य कर रही हैं, ताकि कृष्ण को वो प्रसन्न कर सकें, कृष्ण की प्रसन्नता के लिए वो कार्य कर सकें, इसलिए ये कर रही थी। अब यहाँ पे जो बात आई कि वो क्या कर रही थी, तद बाल चरितानी चा, अपने बालक के चरित्र को गा रही थी। तो यही जीवन का उद्देश्य है, भगवान के लिए कार्य करना और कार्य करते समय भगवान का स्मरण करना। ये यशोदा महारानी हमको सिखा रही हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ कार्य तो करते हैं, बहुत सारे कार्य हम, कोई भी कार्य को हम भगवान की सेवा में लगा सकते हैं जब तक कि वो कार्य पूरी तरह अधार्मिक ना हो। हम्म। अब मान लो आपका काम, आप चोर हो, आपका काम ही है चोरी करना, या आप लुटेरे हो, आपका काम ही है लोगों को लूटना, तो फिर आपको काम चेंज करना पड़ेगा। पर सामान्य तौर पे जो भी आपका कार्य है उस कार्य को कृष्ण भावना भावित बनाया जा सकता है अगर उसमें भगवान का स्मरण, भगवान का कीर्तन जोड़ दिया जाए, जैसे कि यशोदा यहाँ पे कर रही हैं। और उसका क्या, उससे क्या होगा हम आगे वाले श्लोकों में देखेंगे। तो इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील जीव गोस्वामी बताते हैं कि क्या गीत गा रही थी यशोदा, क्या गीत गाती हैं, किस प्रकार का गीत गाती हैं। तो कुछ शास्त्रों से प्रमाण लेकर वहाँ पे वो गीत भी बताया गया है कि क्या गीत गाती हैं यशोदा महारानी। उम्मीद करता हूं आप लोग सुनना चाहेंगे। तो इस गीत में यशोदा बोल रही हैं कि हे कृष्ण, तुम हमारे ये हमारे गोप समाज के जो कुलपति हैं, हमारे जो पति हैं, हमारे जो स्वामी हैं, यानी नंद बाबा, हाँ, उस उनके तुम तिलक के समान हो। तो देखिए, कोई भी व्यक्ति या कम से कम वैदिक काल में ये आभूषणों की बहुत महत्वता होती थी। तिलक लगाना या पगड़ी लगाना या मालाएँ ग्रहण करना, अलग अलग प्रकार की, अलग प्रकार की अंगूठी ग्रहण करना, इन सब का बहुत महत्व होता है और ये होता भी है। लेकिन आजकल तो उस पर इतनी ज्यादा लोग चर्चा नहीं करते हैं। एनीवे, कम से कम प्रभुपाद जी ने जो हमको सिखाया है, कम से कम तिलक और तुलसी माला, इसको ग्रहण जरूर करना चाहिए, बाकी भले ही हम करें ना करें। लेकिन नंद बाबा ऐसी बहुत सारी चीजें धारण करते थे। तो हर हर पूरे व्यक्ति के शरीर का जो सबसे मुख्य अंग या जो अंग जो दूसरों को आकर्षित कर सकता है वो है चेहरा। व्यक्ति चेहरा देख के बात करता है और चेहरे पे जो तिलक है वो उसकी शान को बढ़ाता है, बनाता है, बिगाड़ता है। तो नंद बाबा के इस चेहरे चेहरे का तिलक है श्री कृष्ण। और ये श्री कृष्ण हमको प्राप्त हुए, ये कृष्ण मुझे पुत्र के रूप में प्राप्त हुए, ये हमारा बहुत महान सौभाग्य है। जरूर हो सकता है कि पिछले जन्मों में हमने कुछ अच्छे काम किए होंगे, यह जरूर किसी की हम पे कृपा हुई होगी कि हमें कृष्ण का दर्शन करने का आनंद हमको मिलता है। उसके बाद Yasoda गाती हैं कि कृष्ण, मैं चाहती हूँ कि तुम हरि हरिपरायण बनो। कृष्ण नहीं जानती कि कृष्ण ही हरि है, कृष्ण ही विष्णु है, ये बात Yasoda नहीं जानती। हम्म। कृष्ण, हालाँकि Yasoda महारानी अभी तक भगवान के मुख में ब्रह्मांड को एक बार देख चुकी हैं, ब्रह्मांड के दर्शन को वो एक बार कर चुकी हैं, हाँ, लेकिन तब भी वो भगवान को भगवान नहीं मानती, है ना। ये ब्रजवासियों की खासियत है। तो भगवान के तो बहुत सारे धाम हैं, लेकिन वृंदावन की विशेषता है क्या कि बाकी सारे जो धाम हैं वो ऐश्वर्य ऐश्वर्य प्रधान है। यानी कि जैसे जब हम बात करते हैं वैकुंठ लोक की, तो वैकुंठ लोक में भगवान नारायण निवास करते हैं और सभी लोग वहां भगवान से दास से भाव में ही भक्ति करते हैं, सब भगवान के दास हैं, है ना। कह सकते हैं लक्ष्मी देवी, थोड़ा बहुत हम कह सकते हैं कि लक्ष्मी देवी का माधुर्य भाव है, पर वो माधुर्य भी जो है वो ऐश्वर्य के साथ युक्त है। यानी कि भगवान विष्णु का कोई दोस्त नहीं है, <laughs> सभी लोग भगवान विष्णु के दास हैं, कोई दोस्त नहीं होता भगवान का, कोई गले नहीं लगाता भगवान को, है ना, सब उनके सामने झुकते हैं। हाँ, इसका ये मतलब नहीं है कि भगवान जो है हिटलर की तरह उनके साथ व्यवहार करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। भगवान प्रेम से ही बात करते हैं, संबंध वैसा ही है, लेकिन उतनी ज्यादा प्रगाढ़ता नहीं है, उतना ज्यादा इंटीमेसी, उतना ज्यादा माधुर्य नहीं होता, ऐश्वर्य प्रधानता होती है। तो जैसे जैसे हम और उच्चतर लोकों में जाएंगे, उच्चतर मतलब वैकुंठ ही है, सारे ये जितने भी जगत हैं, वैकुंठ है, अयोध्या है, द्वारका है, मथुरा है, वृंदावन है, ये सारा वैकुंठ है, यहाँ कोई कुंठा नहीं है, आध्यात्मिक है। तो जब हम उच्चतर बोलते हैं, उच्चतर का ये मतलब नहीं है कि वैकुंठ कोई नीचे है, इसका ये मतलब है कि वहां इंटीमेसी या मधुरता, स्वीटनेस, मधुर अधिक अधिक है, है ना, ज्यादा शक्कर डली हुई है उस दूध में <laughs> ऐसे बोलते। और यहाँ ऐसा दूध है कि आपको डायबिटीज होगी तो भी कुछ नहीं होगा, ऐसा वाला दूध है ये। तो जब आप जाएंगे अयोध्या में, तो अयोध्या में श्री राम के जीवन में उनके भक्तों के संबंध में हम बात करें तो मधुरता ज्यादा है नारायण के कंपैरिजन में। श्री राम के बहुत सारे लोग मित्र हैं, श्री राम के माता पिता भी हैं, है ना, और सीता देवी के साथ उनका संबंध लक्ष्मी देवी और नारायण के संबंध से ज्यादा गहरा है। कई बार सीता देवी भगवान राम को डांटती भी हैं, लक्ष्मी देवी जनरली भगवान को नहीं डांटती, लेकिन सीता देवी कई बार डांटती भी हैं। तो वो मधुरता, वो इंटीमेसी ज्यादा है। लेकिन फिर भी सब लोग जानते हैं कि राम कौन है, है ना। तो एक मर्यादा लोग बना के रखते हैं, एक मर्यादा है। ऐसे हम जाते हैं द्वारका में और मथुरा में, तो वहां पे और भी अधिक मधुरता है। वहां पे जो यदुरानियाँ हैं रुक्मणी इत्यादि, उनका संबंध भगवान कृष्ण से, सीता देवी के राम के संबंध से ज़्यादा गहरा है, ज़्यादा इंटीमेसी है है ना? भगवान को कई बार सजाएँ भी दी गई हैं इत्यादि, बहुत कुछ होता है, लेकिन फिर भी वहाँ पर भी ऐश्वर्यता है कि कृष्ण भगवान है, पर वृंदावन में ऐसा नहीं है। वृंदावन में ऐश्वर्य भाव को कोई स्थान नहीं है, यानी कि वृंदावन के लोग ऐसा नहीं कि वो जानते नहीं है, वो जान, उनको कई बार ये पता चल जाता है कि ये भगवान है, यही विष्णु है, पर उनका ये मनोभाव है कि अगर ये विष्णु भी है तो क्या, ये तो हमारा बालक है, ये तो हमारा प्रेमी है, ये तो हमारा बंधु है, इस प्रकार से, है ना। तो वो हम आगे चर्चा करेंगे, जब Yasoda ने देखा उनके मुख के अंदर ब्रह्मांड को, तब उन्होंने क्या सोचा। तो यहाँ पे ये Yasoda बोल रही हैं कृष्ण को, कृष्ण के लिए गा रही हैं कि कृष्ण मैं चाहती हूँ कि तुम बड़े हो, बड़े होकर भगवान विष्णु के महान भक्त बनो, तुम्हें हरि भक्त पर आए, तुम्हें हरि भक्ति करनी है, तुम्हें भगवान विष्णु का अच्छा भक्त बनना है, क्योंकि जितने ब्रजवासी हैं सारे वैष्णव हैं, सारे भगवान विष्णु की सेवा करते हैं। आज भी आप वृंदावन जाएँगे तो वहां भगवान श्री कृष्ण को भगवान नहीं मानते हैं, वो लोग श्री राम को भगवान मानते हैं। सारे ब्रजवासी ऑलमोस्ट सब लोग राम की पूजा करते हैं या भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। हम्म? तो वो लोग वैष्णव हैं, तो वो चाहते हैं कि हमारा बालक कृष्ण भी वैष्णव बने, कृष्ण भी विष्णु का अच्छा दास बने, या कृष्ण भी एक अच्छा डिवोटी बने ISKCON में। <laughs> तो ब्रजवासियों का ये एटीट्यूड है। तो जब ये Yasoda की इच्छा है और वो उसको, उसको यहाँ पे श्रील जीव गोस्वामी उस बात को समझा रहे हैं। हम्म, फिर अगले श्लोक में आगे बात होगी। तो जब ये इस प्रकार से Yasoda करने लगी, है ना, Yasoda कार्य करने लगी, है ना, तो क्या कर रही थी उनके, उन किस प्रकार से वो कार्य कर रही थी। तो Yasoda एक ऐसी साड़ी पहनी थी जिसका रंग जो है आ, थोड़ा सा मुश्किल है डिस्क्राइब करना, मतलब गेहुआ और पीले वस्त्र का मिक्सचर था, कुछ ऐसी कोई साड़ी वो पहनी थी, हम्म, क्योंकि पीला वस्त्र भगवान को बहुत पसंद है, है ना, पीत व-, पीत वसन बनवाली, है ना। और उनके कमर की ओर एक बेल्ट लगा हुआ था, बेल्ट मतलब कुछ कपड़े का कुछ लगा होगा, है ना? और वो बहुत जोर जोर से बड़ी मेहनत कर रही थी दही को मंथन करने के लिए, है ना। यानी कि वो जो दो रस्सियां होती हैं उसको ऐसे ऐसे करके खींच-, खींचना पड़ता है, है ना। बहुत बचपन में एक दो बार हमने देखा है गांव में करते हुए, फिर उसके बाद धीरे धीरे कल्चर तो खत्म हो गया। अभी तो वृंदावन वगैरह में ही आप जाएंगे तो आपको मिलेगा। आजकल तो सब लोग मिक्सी में डालते हैं और मिक्सर में <laughs> हो जाता है, बट उसका वो स्वाद नहीं आता जो कि उस तरह से आता था। और क्या हो रहा था, क्योंकि वो इस प्रकार से एक मेहनत कर रही थी तो उनके बहुत सारे स्त्रियाँ क्या होती हैं वैदिक काल में बहुत प्रकार के अलग अलग प्रकार के चूड़ियाँ पहनती हैं। ऐसे एक चूड़ी नहीं, कई प्रकार के, कई तो सोने की चूड़ियाँ होती हैं इत्यादि, है ना? और इयरिंग्स पहनती हैं, इयरिंग्स तो आप जानते हैं, कान में पहनने वाले। तो इस प्रकार से करने के कारण उनकी चूड़ियाँ आपस में बज रही थी तो कुछ आवाज़ हो रही थी और उनका पूरा शरीर हिल रहा था। और अपने बच्चे के प्रति तीव्र प्रेम के कारण उनके वक्ष स्थल से, उनके ब्रेस्ट से स्वतः ही दूध बाहर निकल रहा था। और उनका मुख जो है बहुत सुंदर लग रहा था, उनके आईब्रोज बहुत सुंदर थे और पूरा चेहरा जो है, पूरा मुख जो है वो पसीना पसीना हो गया था और मालती के फूल उनके बालों से गिर रहे थे। तो यहाँ पे श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि एक स्त्री को ऐसा होना चाहिए, यानी वैदिक काल में जो स्त्रियाँ आती हैं उनके आभूषण इस प्रकार के हैं कि तो इसलिए ये बात सभी इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि भारत जो उत्तर भारत है, उत्तर भारत में वैदिक संस्कृति का बहुत ज्यादा पतन हो चुका है। उत्तर भारत के लोग नहीं जानते कि वैदिक काल में क्या होता था। अब इतना ज्यादा मुसलमानों का प्रभाव हो चुका है या इतना ज्यादा चीजें हो गई हैं, लेकिन दक्षिण भारत में आज आप भी आज जाएँगे तो आज भी ये सब चीजें फॉलो होती हैं। दक्षिण भारत में स्त्रियाँ आज भी बालों में अलग अलग प्रकार के फूलों की आ, उसको पहनते हैं, उसको क्या बोलते हैं एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन उसको मंदती मंदती हैं वो बालों में। और इस प्रकार के ये प्रकार के ड्रेसिंग कोड आज भी आपको दिखेगा, है ना, साउथ इंडिया में बहुत प्रोमिनेंट है। और ये यहाँ पे एक और बात बता रहे हैं कि प्रभुपाद बता रहे हैं कि ये ये महिलाओं का बॉडी फिटनेस है। <laughs> तो पहले के ये तो महिला हो या पुरुष भी हो, कोई भी हो, जब तक ये मशीन्स नहीं आई थी इतनी ज्यादा, तो नेचुरली घर के काम करने में ही या खेतों में काम करते थे, जो भी हम लोग काम करते थे उसमें ही बहुत सारी एक्सरसाइज हो जाती थी। अलग से कोई बहुत ज्यादा जिम जाने की जरूरत नहीं है कि पहले खूब सारा खा लो, फिर टीवी देख लो, उसके बाद मोटे हो रहे हो तो डर लग रहा है तो जिम चले जाओ, है ना, फिर जिम में जाके साइकिल को घुमाते रहो, तो साइकिल कहीं जा नहीं रही है, वहीं पे आप खड़े हो, लेकिन आप अपना केवल वेट कम करना चाहते हो। बल्कि यहाँ पे प्रोडक्टिव यूज है, आपका हेल्थ भी फिट रहेगा और आपके घर के काम भी होंगे, है ना। तो ये ये वैदिक कॉन्सेप्ट था। तो टू मच डिपेंडेंसी, मशीन्स के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंसी के कारण वो तो चला गया। तो श्रील प्रभुपाद उसके ऊपर भी कमेंट करते हैं। तो फिर आगे क्या हुआ, अब जब इतना सारा आवाज होने लगा, अब थोड़ी बहुत आवाज तो होगी, तो भगवान श्री कृष्ण सो रहे थे, अपने कमरे में सो रहे थे। तो ऐसे तो भगवान परमात्मा के रूप में सभी के हृदय में विद्यमान है ही, तो भगवान तो जानते ही हैं कोई भक्त क्या कर रहा है, लेकिन फिर भी भगवान कृष्ण, हाँ, या फिर यहाँ पे बालक कृष्ण, हाँ, वो अपनी नींद से उठ गए, उनकी नींद टूट गई। ऐसे भी वैसे भी भगवान उठ जाते थे, लेकिन इतना जल्दी नहीं। Yasoda मैया तो बहुत जल्दी उठ जाती हैं, भगवान को थोड़ा लेट उठाया जाता था।
इसलिए अगर आप आज भी जाएँगे वल्लभाचार्य जी के संप्रदाय में जितने मंदिर हैं, जैसे अगर आप श्रीनाथ जी जाएँगे खासकर तो वहाँ पर भगवान को बहुत लेट उठाया जाता है। ऐसे साढ़े चार बजे मंगल आरती नहीं होती, सुबह सुबह साढ़े चार बजे उठा दिया। <laughs> ऐसे नहीं, भगवान को बालक माना जाता है, छोटा, छह सात साल का बालक। तो सात साल का एग्जैक्टली क्योंकि वो लोग गिरिराज जी की पूजा करते हैं। तो यानी कि उसमें आप देखेंगे कि श्रीनाथ जी में मंगल आरती भी लेट होती है। हाँ छह साढ़े छह बजे कुछ होगी मंगल आरती, हम लोग गए थे। तो थोड़ी देर के लिए दर्शन होता है बस, थोड़ी देर भगवान को कुछ खिलाते पिलाते हैं, फिर दोबारा बंद कर देते हैं पट। दोबारा पट बंद कर देते हैं, फिर वो श्रृंगार वगैरह होता है, फिर थोड़ी देर के लिए भगवान खोलते फिर बंद कर देते हैं। तो मुश्किल से चार पाँच घंटे ही दिन भर में पट खुलता है, बाकी भगवान बंद ही रहते हैं अलग से। यानी भगवान की अपनी अपनी लीलाएँ रहती हैं, वो ज़्यादा भगवान को काम नहीं करवाते। वो मानते हैं कि भगवान बच्चे हैं, अभी भगवान को ज़्यादा फ़ील्ड में नहीं जाना चाहिए। <laughs> तो इस भाव से वो लोग पूजन करते हैं श्रीनाथ जी संप्रदाय में या बल्लभाचार्य जी के संप्रदाय में। तो ऐसे ही Yasoda महारानी ऐसे कृष्ण को स्वयं नहीं उठाई, बल्कि कृष्ण खुद उठ गए और उठ के, क्योंकि वो तो देख रहे हैं कि कुछ माँ माँ कुछ कर रही है है ना, मैया कुछ कर रही है, तो उनके स्तन का पान करने के लिए, स्तन के दूध का उसको पान करने के लिए वो खड़े हुए और वो जहाँ पे जो किचन था, जहाँ पर भी वो मंथन कर रही होंगी या जो भी वो स्थान रहा होगा, वहाँ पे वो पहुँच गए और अपनी माँ के साथ सामने पहुँच गए। हम्म, और वहाँ पे अपनी मैया के आध्यात्मिक आनंद को, है ना, या अलौकिक आनंद को बढ़ाने के लिए उन्होंने जो चर्निंग रॉड थी, चर्निंग रॉड मतलब जो आ, जो दूध जिसमें रखा था, जिस मटके में, उसके ऊपर एक डंडा लगाया जाता है, कोई जनरली लकड़ी का डंडा, और जिसके उस जिसके ऊपर रस्सी को लगाया जाता है, है ना, जिससे चर्न होगा, जिससे मंथन होगा। तो उस उस रॉड को उन्होंने पकड़ लिया और इस कारण से उन्होंने अपनी माँ को मंथन करने से रोक दिया। तो यहाँ पे थोड़ा समझने का आवश्यकता है, ये जो चर्निंग होती है, ये जो मंथन होता है, ये बड़ा, अगर आप कोई थोड़ा इमेजिन करिए, जिन लोगों ने देखा है वो अच्छे से समझ पाएँगे। इसलिए हमारे इसीलिए राधा गोविंद महाराज बोलते हैं कि भागवतम वो लोग समझ सकते हैं जिन्होंने ग्रामीण जीवन देखा है, क्योंकि इसमें ये सब जो डिटेल्स हैं, ये सब शहरी जीवन में जो लोग पूरी तरह रहे हैं उनके लिए इमेजिन करना बहुत मुश्किल है कि कैसा होता होगा सीन, थोड़ा इमेजिन करना पड़ेगा। तो जो लोग ग्रामीण थोड़ा परिप्रेक्ष्य में रहे हैं वो थोड़ा समझ पाएँगे। तो वो रॉड जब घूमती है तो बहुत तेजी से घूमती है, बहुत तेजी से उसमें वाइब्रेशन हो रहा है, बहुत तेजी से हो रहा है। अब तीन साल का बालक वहाँ पे आ गया, तीन साल का बालक है, छोटी छोटी उंगलियाँ उसकी रही होंगी, तो ऐसे में कोई व्यस्क कोई वयस्क व्यक्ति भी उस चलती हुई रॉड को एकदम से पकड़ ले तो उसको चोट लग सकती है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण बिना किसी डर के, ऑफ कोर्स वो तो भगवान है, फिर भी अगर हम उस लीला के बात से कर, बात करें तो एक तीन साल का बालक बिना किसी डर के आया और उसने रॉड को पकड़ लिया और कुछ बोला नहीं।
तो यहाँ पे इससे पता चलता है, आचार्य लोग बताते हैं कि श्री कृष्ण कितने ज़्यादा, इसको बोलते हैं पैट चाइल्ड, है ना, या ब्रैट सन इंग्लिश में बोलते हैं, मतलब कि बिगड़ा हुआ बच्चा। <laughs> कुछ बच्चे होते हैं वो लोग बहुत बिगड़े हुए होते हैं, मतलब कि उनको वो डरते नहीं बिल्कुल माता पिता से। तो कृष्ण भी ऐसे ही थे, उनको डर नहीं लगता था। तो उन्होंने आके ये नहीं बोला मैया कैसी हो या कुछ, मैया भी नहीं बोला, सीधा जाके काम को रोक दिया। ये भगवान ने डायरेक्टली किया। हम्म। और ऑफ कोर्स कृष्ण को थोड़ी भूख भी लगी थी, कृष्ण को भूख लगी थी। परपट में प्रभुपाद जी बताते हैं कि जल्दी जल्दी भगवान चाहते थे कि उनके लिए कुछ आ, किया जाए, है ना, उनके आ, उन, उन, उनको एड्रेस किया जाए, हम्म, उनकी सिचुएशन को देखा जाए। हम्म। तो यहाँ पे बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें इस श्लोक में निकल के आती हैं। तो श्री हरि सौरी जी एक महान कथाकार हुए हैं, वो बताते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि भगवान ने ऐसे उस डंडे को रोक दिया, हाँ, उसको रोक दिया, क्योंकि इससे दो चीजें पता चलती हैं। क्या चीजें पता चलती हैं कि Yasoda क्या कर रही थी, ये आ, कृष्ण के पहले चरित्र को गा रही थी, कृष्ण को स्मरण कर रही थी, और कृष्ण के स्मरण करते करते, हाँ, कृष्ण का स्मरण कर रही थी, कृष्ण का वंदन कर रही थी, और उसके बाद वो जो है ये मंथन करने लगी। तो संस्कृत में ये जो गुण होता है, गुण मतलब होता है दो, गुण का दो अर्थ होता है। एक तो गुण का मतलब होता है क्वालिटी, जैसे तीन प्रकार के गुण होते हैं, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। और गुण का मतलब होता है रस्सी, गुण का मतलब होता है बंधन। तो यानी कि Yasoda को हरिशौरी जी कंपेयर करते हैं कि जिस व्यक्ति का हृदय एकदम शुद्ध हो, जिस व्यक्ति का हृदय शुद्ध हो और जो अपने अपने प्रिय को याद कर रहा हो, अपने प्रिय का स्मरण कर रहा हो, उनका दर्शन कर रहा हो, है ना, वो अपनी पूर्व वासना के कारण, अपनी पूर्व स्थिति के कारण गुणों में, गुणों के बंधन में बंध जाता है, गुणों में लग जाता है दोबारा। तो ये बहुत ही थोड़ा मुश्किल है समझना कि ऐसा क्यों बोल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे Yasoda को कंपेयर किया जा रहा है महान महान योगियों से। जैसे कोई महान योगी होते हैं जो अष्ट आ, हमारे जो अष्ट स्तर हैं योग के, यम नियम आसन प्राणायाम करते करते समाधि के स्तर पे आते हैं। तो समाधि के स्तर पे आकर भी वो भगवान के दर्शन कर लेते हैं, उनको हृदय के अंदर भगवान दिख जाते हैं, जिसको वो पाना चाहते हैं चतुर्भुज रूप वो दर्शन हो जाता है और एकदम आनंद से वो भर जाते हैं। इसी प्रकार से Yasoda भी अपने प्रिय को, भगवान को स्मरण कर रही थी, उनको याद कर रही थी।
लेकिन होता क्या है, पूर्व वासना के कारण, योगियों की पूर्व वासना है, यानी कि कहीं ना कहीं अगर उनकी हृदय में अभी भी कुछ भौतिक इच्छा बाकी रह गई है तो वो भौतिक इच्छा क्या करती है, दोबारा उस योगी को इस संसार के बंधन में, गुण में बाँध लेती है है ना, गुण में बाँध लेती है। यानी कि व्यक्ति अगर बहुत ऊँचा भक्त भी बन गया है तो भी हो सकता है कि उसका पतन हो सकता है, वो दोबारा नीचे आ सकता है है ना। जैसे हम देखते हैं भरत महाराज, भरत महाराज जिसके नाम पे इस भारत, इस देश को भारत बोला जाता है, है ना, भगवान ऋषभदेव के पुत्र थे वो सतयुग में, वो भाव स्तर की भक्ति कर रहे थे। भाव स्तर की भक्ति वो होती है जब व्यक्ति को मन को कृष्ण में लगाना नहीं पड़ता, वो स्वयं लग जाता है। जैसे हम लोग जब जप करते हैं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे, तो कुछ कुछ बार बोलते हैं, फिर मन इधर भटका, फिर उधर भटका, फिर दोबारा चलो यार, दोबारा उसको मन लगाना पड़ता है, फिर लगाना पड़ता है, फिर लगाना पड़ता है। तो अभी हमको, क्योंकि हम लोग अनर्थ निवृत्ति के स्तर पे हैं, हमको दोबारा मन को लगाना पड़ता है, भजन क्रिया में मन को लगाना पड़ता है, मन नहीं लगना चाहता, बाय डिफॉल्ट मन नहीं लगेगा, उसको लगाना पड़ता है। लेकिन जो भाव के स्तर पे होता है उसको मन को लगाना नहीं पड़ता, उसका मन स्वयं लग जाता है, उसको अलग से मेहनत नहीं करनी पड़ती, उतना स्तर पे वो व्यक्ति पहुँच गया है। फिर भी ऐसा व्यक्ति भी, उसके लिए भी पूर्व वासना अगर है, वो पूरी तरह शुद्धिकरण नहीं हुआ है, तो व्यक्ति का पतन हो सकता है, इट्स पॉसिबल, है ना। तो ऐसे पूर्व वासना के कारण वो व्यक्ति भी नीचे आ जाता है। वहीं इसी, इसको कंपेयर कर रहे हैं Yasoda के साथ। Yasoda के साथ कैसे कंपेयर कर सकते हैं, है ना, Yasoda कैसे नीचे आ सकती हैं? तो यहाँ पे हरिसौरी बता रहे हैं कि Yasoda ने कृष्ण को भगवान के रूप में देख लिया। ब्रह्मांड घाट पे जब भगवान मिट्टी खा रहे थे, और मिट्टी खा रहे थे जब भगवान Yasoda ने कृष्ण का मुंह खोला, उसके अंदर ब्रह्मांड को देख लिया, वो देख लिया कृष्ण का विराट रूप देख लिया, सब कुछ देख लिया उन्होंने, सब कुछ देख लिया अंदर। विराट रूप मतलब भगवान के अंदर ही सारा विराट जगत है ये। लेकिन वो देखने के बावजूद वो भगव-, वो उस रूप को भूल गई, Yasoda उस रूप को भूल गई, जैसे योगी भगवान को भूल जाता है। क्यों भूल गई? लेकिन योगी क्यों भूल जाता है? अपनी पूर्व वासना के कारण। ऐसे ही Yasoda भी अपने पूर्व वासना के कारण भूल गई। ओ, फिर, फिर योगी क्या हुआ? वो गुण में बंध गया। ऐसे ही Yasoda भी गुण में बंध गई। लेकिन यहाँ दोनों गुण अलग-अलग हैं। योगी संसार के गुणों में बंध जाता है, बल्कि Yasoda ने जब कृष्ण को देखा भगवान के रूप में, तो वो अपने पूर्व वासना यानी कि अपनी ममता के कारण कृष्ण का प्रेम जो है वो ज्ञान के ऊपर भारी पड़ गया।
Yasoda जानती थी कि कृष्ण कौन है, देख लिया उन्होंने कृष्ण कौन है, लेकिन उनका जो प्रेम है कि नहीं ये मेरा छोटा नन्हा बालक है जिसे मिट्टी नहीं खानी चाहिए, उसकी तबीयत खराब हो जाएगी, ये ममता का भाव वो ज्ञान के ऊपर हावी पड़ गया और वो उस बात को भूल गई, वो उस स्वरूप को भगवान के कि जिसके अंदर ब्रह्मांड का निवास है उसको वो भूल गई और वो भी गुण में, गुण मतलब रस्सी को बांधने में, यानी कि दही को मंथन करने में लग गई, जो कि सामान्य तौर पे एक दिखने में एक छोटी मोटी काम लग रखा है, रोजाना घर का काम लगता है। हम्म? तो ये बहुत डीपर अंडरस्टैंडिंग श्री हरेश्वरी बता रहे हैं। और उसके बाद दूसरे इसी श्लोक के दूसरे भाग में बता रहे हैं कि एक साधक को क्या करना चाहिए कि देखिए भगवान श्री कृष्ण ने क्या किया। भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि जब कोई व्यक्ति, कोई भक्त मेरी सेवा में लगा है और मेरे ऊपर चिंतन कर रहा है, स्मरण कर रहा है, मेरा यश गा रहा है, तद बाल चरितानिशा, मेरे चरित्र को गा रहा है, तब भगवान अगर सोए भी होंगे, भगवान सोए भी होंगे तो भी उठकर उसके पास आ जाएँगे तुरंत, है ना। यानी कि कोई भी साधक भक्त है, कोई भी हम जो भक्ति करने का प्रयास कर रहा है, वो अपना वर्णाश्रम के अनुसार अपना कार्य करते रहे, जो भी उसके परिवार की, समाज की उसकी स्थिति है उसको वो करता रहे, लेकिन करते करते अगर वो भगवान का स्मरण कर सके, भगवान के चरित्र को गा सके और भगवान के लिए वो कार्य कर सके, तो भगवान तुरंत ऐसे व्यक्ति के पास आ जाते हैं। यानी कि हो सकता है, प्रभुपाद जी एग्जाम्पल देते हैं, ये कर्मयोग में आता है थर्ड चैप्टर में गीता में, तो प्रभुपाद जी वहां पे उदाहरण देते हैं कि कोई स्वीपर है, यानी कि रास्ता साफ करने वाला, कोई सफाई करने वाला कर्मचारी है, वो भी अगर भगवान का स्मरण करता है, हाँ, और अपनी गतिविधि को भगवान से जोड़ता है, यानी कि मान लो डायरेक्ट गतिविधि क्या हो गई कि भगवान के मंदिर की, भगवान के स्थान की सेवा करना, और इनडायरेक्टली क्या हो गई, मान लो वो सड़क की सफाई कर रहा है, तो ये उस प्रकार से कर सकता है कि ये मेरा कार्य है, इससे मुझे जो कुछ मिलेगा उसको भगवान को मैं अर्पण करूंगा। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जैसे भी वो अपने कार्य को जब भगवान से जोड़ लेता है, हाँ, तो ऐसे व्यक्ति के पास भगवान तुरंत आ जाते हैं, जैसे यहाँ पे हुआ। और दूसरा बता रहे हैं कि तो इसलिए हमें अपने रिस्पेक्टिव ड्यूटीज को तो करना है, वो तो करना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसको छोड़ देना है, लेकिन होता क्या है कि कई बार हम अपनी ड्यूटीज करते करते वो ड्यूटी हम क्यों कर रहे हैं वो भूल जाते हैं। हम्म। कई बार परिवार में या हमारी तथाकथित जिम्मेदारियों में हम इतने व्यस्त हो जाते हैं कि हम भगवान के स्मरण को नहीं कर पाते। और जैसा हमने चर्चा किया, अभी हम लोग भजन क्रिया कर रहे हैं, अनर्थ वृत्ति कर रहे हैं, यानी हमारा मन स्वतः भगवान में नहीं लग सकता। कोई ये बात बोले कि हाँ हम तो दिन भर मन में भगवान को याद करते रहते हैं, तो झूठ बोल रहा है। ये खुद को धोखा देने की बात है, खुद को धोखा देने की बात है और प्रभु जी को धोखा देने के लिए बोल रहा है ऐसा। कोई भी व्यक्ति दिन भर भगवान का स्मरण नहीं कर सकता, ये पॉसिबल नहीं है। इतनी काम भावना भर में, मन में भरी है, क्रोध है, लोभ है, वो ऐसे भगवान का स्मरण कर ही नहीं सकता है चौबीस घंटा, ये पॉसिबल नहीं है। वो भाव स्तर के भक्त के लिए होता है, बहुत उच्च स्तर के लिए। इसलिए हमें अलग से अभी स्मरण करना होगा।
अलग से भगवान को, भगवान के लिए जप करना पड़ेगा, भगवान का नाम अलग से जप करना पड़ेगा। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। इसलिए प्रभुपाद जी ने बोला, तुम दो घंटा ये जप करो, तुम दो घंटा इसमें मेडिटेट करो भगवान के नाम पे, बाकी बाईस घंटे स्वतः भगवान को याद कर पाओगे। हम्म? और बाईस घंटे अगर तुम अपनी सेवा में, अपने कार्य में अच्छे से लगाओगे तो जप अच्छे से कर पाओगे। तो दोनों चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, सेवा और जप एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। यानी आपको अलग से बैठ के भगवान के बारे में सुनना होगा, भगवान का श्रवण कीर्तन करना होगा, भगवान की सेवा करनी होगी अलग से, डेडिकेटेड तरीके से, तब आप दिन भर उसको याद कर पाओगे, उनको याद कर पाओगे। नहीं तो ऐसे पॉसिबल नहीं है, है ना। हम लोग Yasoda नहीं है, हम लोग नंद महाराज नहीं है, क्योंकि हम जो कार्य करते हैं, कोई बोले हाँ हम तो दिन भर भगवान का ही याद करते हैं, और कुछ इतने आ, इस प्रकार के अपनी बुद्धि का गलत प्रयोग करने वाले कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने इस विचार को जो है शास्त्रों से जोड़ के बताने का प्रयास करते हैं। जैसे आप में से बहुत लोगों ने बचपन में हिंदी में एक स्टोरी सुनी होगी। क्या स्टोरी है कि एक बार नारद मुनि ने पूछा भगवान विष्णु से कि आपका सबसे प्रिय भक्त कौन है। मन ही मन नारद मुनि सोच रहे थे शायद मेरा नाम लेंगे। ये सच्ची स्टोरी नहीं है, ये सच नहीं है, बल्कि पूरा पाखंड है, ये पूरी तरह झूठ है। लेकिन इसको इस तरीके से बताया जाता है पुस्तकों में, जैसे कि ये मान लो कोई परम सत्य की या कोई शास्त्र की बात हो रही हो। तो भगवान विष्णु ने कहा वो एक किसान है मेरा, उस उस गाँव में रहता है, वो मेरा सबसे प्रिय भक्त है। तो नारद मुनि ने बोला क्यों, क्या उन खासियत क्या है उसकी? हाँ तो मैं जाके देख के आता हूँ। तो नारद मुनि देख कर आए तो बोले अरे ये तो केवल दिन में दो बार आपका नाम लेता है, घर से जाते समय और घर से आते समय, बाकी दिन भर अपने काम में लगा रहता है। हम्म? तो ऐसे व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति आपका परम भक्त कैसे हो सकता है? मैं तो दिन भर आपका नाम लेता रहता हूँ, मेरी भक्ति और उनकी भक्ति में तो बहुत अंतर होना चाहिए। तब भगवान विष्णु बोलते हैं ठीक है नारद, तुम मेरा एक छोटा सा काम करो। तो वो उसको एक, उनको वो एक, एक मटका देते हैं, मटके में तेल भर के देते हैं। तो बोलते हैं इस तेल को तुम फलाना ब्रह्मा जी को या कोई फलाने व्यक्ति को पहुंचा के आओ, ध्यान रखना कि एक भी गुंद, एक भी बूंद गिरनी नहीं चाहिए। तो नारद मुनि जाते हैं, बड़े ध्यानपूर्वक जाते हैं, इतना लंबा सफर है, बड़े ध्यानपूर्वक वो देके वापस आ जाते हैं। तो भगवान विष्णु पूछते हैं ठीक है नारद, तुमने मेरा काम कर दिया, बहुत धन्यवाद, ये बताओ इस काम को करते समय तुमने मुझे मुझे स्मरण किया कि नहीं? तो नारद ने कहा मैं कहाँ स्मरण करता, मैं तो आपके काम में लगा हुआ था। तो ऐसे ही भगवान विष्णु बोलते हैं कि वो किसान भी मेरे काम में लगा हुआ है, तो मेरा स्मरण नहीं भी करेगा तो वो मेरी परम भक्ति है। तो ये सब कथा हम लोगों ने सुनी है, लेकिन ये पूरी तरह वाहियात बात है, पूरी तरह पाखंड है, ऐसा कहना मूर्खता है और ऐसी कहानियां बनाने वाले महामूर्ख हैं। अगर नारद मुनि भगवान का स्मरण नहीं कर पाते हैं कोई कार्य करते हुए तो वो शुद्ध भक्त नहीं हो सकते। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने कहा है, एक शुद्ध भक्त 24 घंटे भगवान का स्मरण करता है, यहाँ तक कि मल त्याग करते समय भी। जब वो मल भी त्याग कर रहा है तो भगवान के लिए कर रहा है, क्योंकि वो मल त्याग करेगा तो शरीर स्वस्थ रहेगा स्वस्थ रहेगा तो वो कुछ सेवा कर पाएगा। हम्म, तो ये इस, इस प्रकार के वो जिसने भी वो स्टोरी लिखी थी हरिशंकर द्विवेदी और जो भी नाम था उनका मुझे याद नहीं, उनको ये हमको समझना पड़ेगा कि भगवान का भक्त हो सकता है कि साधारण कार्य कर रहा हो। वही किसान वही किसान मान लो वो भगवान का नाम दो बार ले रहा है, लेकिन दिन भर भगवान का कीर्तन गा रहा है, भगवान के बारे में स्मरण कर रहा है, तो हो सकता है कि वो शुद्ध भक्त हो, ऐसा हो सकता है, है ना। लेकिन सामान्य तौर पे ऐसा नहीं होगा। जब तक व्यक्ति उस स्तर पे नहीं है, भाव के स्तर पे नहीं है, उसको दो बार नाम लेने से कुछ नहीं हो पाएगा उसका, वो उस स्तर पे नहीं आ पाएगा, उसको डेडिकेटेडली काम करना पड़ेगा, है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। और दूसरा यहाँ पे बता रहे हैं, तो इसलिए हमें भगवान का अगर हमें नित्य स्मरण करना है तो नित्यम भागवत से गया। प्रभुपाद जी बोलते हैं परपट में, नित्यम भागवत सेवा मतलब दैनिक, रोज कम से कम रोज भागवतम को पढ़ना चाहिए। अगर 24 घंटे नहीं कर सकते तो कम से कम कुछ समय तो करना चाहिए, है ना। तो और इसमें दूसरा बात ये बोल रहे हैं श्री हरिशौरी जी इस श्लोक के परपट में कि भगवान कई बार क्या करते हैं, अपने भक्तों के कार्य को रोक देते हैं। यहाँ Yasoda भगवान के लिए कार्य कर रही थी, भगवान के काम में लगी थी ना, दही खुद थोड़ा ना खाने वाली थी वो, ये तो कृष्ण को खिलाने वाली थी। लेकिन भगवान कई बार अपने भक्त का कार्य रोक देते हैं। लेकिन तो एक भक्त को समझना चाहिए कि कई बार हमारी कुछ एम्बिशंस होते हैं, हमारे कुछ ड्रीम होते हैं, कई बार भगवान से रिलेटेड भी होते हैं। अगर हम एक छात्र हैं, हम सोच रहे हैं कि हम ये वाला एग्जाम क्रैक करेंगे, हम इस यहाँ इस इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करेंगे, या मान लो हमारा कोई बिजनेस है, हमारा कुछ उसमें प्लानिंग है, हमारा कोई जॉब है, हमारा कुछ प्लानिंग है, और या फिर हम अपने जीवन में हम किसी को पसंद करते हैं और हम चाहते हैं कि हम उससे शादी करें, या कई हमारी इच्छाएं होती हैं। और कई बार हमारी भगवान वो इच्छाओं को रोक देते हैं, कई बार वो उसको पूरा नहीं होने देते, उस हमारे कर्म को वो रोक देते हैं, हमारे कर्म को जो हम जो सफलता प्राप्त करना चाहते हैं भगवान उसको नहीं होने देते। तो एक भक्त को समझना चाहिए कि मेरा काम कर्म करना नहीं है, मेरा कर्म है कर्म का प्रयास करना भगवान की प्रसन्नता के लिए। यानी अगर आज भगवान बोल रहे हैं कि तुम ये फलाना काम करो, भगवान बोल रहे हैं, गुरु बोल रहे हैं कि आज तुम ये फलाना काम करो, तो वो करना चाहिए। और कर बोल रहे हैं नहीं नहीं इसको छोड़ दो, तुम दूसरा काम करो, तो दूसरा काम करना चाहिए। ये कर्मयोगी और भक्ति योगी में अंतर है। ये तीन टर्म होते हैं, कर्मी, कर्मयोगी, भक्ति योगी, तीनों अलग अलग हैं। कर्मी मतलब क्या? खाओ पियो ऐश करो, अपना खुद का काम करो, मेहनत से कमाओ, उस कमाई हुई रोटी को खुद खा जाओ, ये होता है कर्मी। तो कर्मी जो होता है वो वो कर्मयोगी नहीं होता।
खुद की रोटी खाना और खुद के परिवार के साथ खा लेना वो कर्मयोग नहीं है। कर्मयोग मतलब मेहनत करना, खूब मेहनत से रोटी कमाना, यानी कि लक्ष्मी कमाना, पैसा कमाना या जो भी संपदा है वो कमाना, वो भगवान को दे देना, अर्पण कर देना। और फिर भगवान उसमें से हमको जो दें, उसको बोलते कर्मयोगी। भगवान के ऊपर डिपेंडेंट है वो भी। लेकिन कर्मयोगी और भक्ति योगी में अंतर है क्या? कि कर्मयोगी कर्म के प्रति आसक्त होता है। जैसे सपोज़ एक बड़ा बिजनेसमैन यहाँ पर आया तो उसने सोचा कि ठीक है, मैं जो भी पैसा कमाऊँगा भगवान को दे दूँगा। और उसके बाद फिर जो बचेगा मैं उससे काम चलाऊँगा। उसको बोलते कर्मयोगी। लेकिन उस बिजनेसमैन से बोला कि ठीक है, आज हमारे पास अभी सफिशिएंट है डोनेशन, अभी आप कुछ दिन झाड़ू लगाइए मंदिर में, अभी हमें केवल झाड़ू लगाने वाले की आवश्यकता है। तो हो सकता है कि उसके मन में थोड़ी शर्म आ जाए, अरे मैं और झाड़ू, मैं तो इतना बड़ा व्यक्ति हूँ, मेरे मैं कैसे झाड़ू लगा सकता हूँ। तो वो कर्म के प्रति आसक्ति कि मैं एक कुछ विशेष कर्म करूँगा, कुछ विशेष कर्म नहीं करूँगा, ये अंतर है कर्म योगी और भक्ति योगी में। भक्ति योगी की ना कर्म में आ सकती है, ना कर्म के फल में आ सकती है, उसको केवल भगवान और गुरु के शब्दों में आ सकती है, जो बोले वो करेंगे। तो भगवान बोल रहे हैं कि मेरा जो भक्ति योगी होता है, मेरा जो भक्त है जैसे Yasoda, तो कई बार मैं उनके तथाकथित कार्य को रोक देता हूं, लेकिन भक्त को निराश नहीं होना चाहिए। Yasoda निराश नहीं हुई बल्कि प्रसन्न हो गई, और प्रसन्न होकर उन्होंने इसको आ, कृष्ण ने कुछ ऐसा किया ताकि उनका दिव्य आनंद बढ़ सके, है ना, उसको बढ़ सके। ठीक है, तो अगर किसी को कोई प्रश्न है तो वो बोल सकता है। तो अभी मैं आ, हमने अभी तक जो गाया, अभी ये हमने जो चर्चा की, उससे हम हमारा जो पहला श्लोक है, ये जो दामोदर अष्टकम है हमारा, इसका पहला श्लोक आज हम लोग समझने की स्थिति में आ गए हैं। ये पद्म पुराण में ये श्लोक आ रहा है Damodarastakam. तो यहाँ पे वर्ड टू वर्ड मीनिंग में दिखा रहा हूँ ताकि सभी लोग अच्छे से समझ सकें, है ना, क्योंकि हम गा तो रोज रहे ही हैं वैसे भी, तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, है ना। तो पहला श्लोक हम लोग आज चर्चा कर पाएँगे क्योंकि हमने उसके रिलेटेड चीजें चर्चा कर ली। तो नमामि, नमाम ईश्वरम, है ना, अभी श्लोक शुरू हो रहा है। नमाम ईश्वरम सच्चिदानंद रूपम लसत कुंडलम गोकुले ब्रजमानम जशोदाभियो उलुख लावदवमानम परामृष्टा परामृष्टमात्यंत तृत्य गोप्या। तो पहला जो शुरुआत है कि नमामि, मैं प्रणाम करता हूं ईश्वर, है ना? ईश्वर मतलब होता है कंट्रोलर, जो चीजों को कंट्रोल कर सके, जिसके अधीन वस्तुएँ और प्राणी हो, उसको बोलते हैं ईश्वर। और सच्चिदानंद रूपम, भगवान का जो रूप है, इवन भगवान का क्या, हमारा रूप भी जो है वो सच्चिदानंद है, हमारी आत्मा का, हमारे शरीर का रूप सच्चिदानंद नहीं है। सत मतलब होता है शाश्वत, जिसकी ना कोई शुरुआत है ना कोई अंत है, है ना।
चित मतलब होता है ज्ञानमय हम्म, और आनंदमय, है ना, आनंदम रूपम। तो ये भगवान का रूप है। तो ये भगवान को प्रणाम कर रहे हैं, जो क्या कर रहे हैं, लसत कुंडलम। कुंडल मतलब होता है कान में पहनने वाले। तो जो कान में पहनने वाले हैं, इयरिंग्स हैं, वो लसत यानी कि वाइब्रेट कर रहे हैं, हिल रहे हैं, है ना। गोकुले भ्राजमानम, जो गोकुल अभी हम बात कर रहे हैं, ये भगवान का जो स्थान था, ये ये जो गाँव है ये महावन के अंदर, इसको बोलते हैं गोकुल। गोकुल मतलब होता है गायों का कुल। कुल मतलब होता है परिवार, एक बड़े परिवार को कुल बोलते हैं, बोलते हैं ना कुल परंपरा। रघुकुल रीत सदा चली आई, सुना होगा आपने। तो रघुकुल यानी कि राजा रघु का जो कुल है उसको रघुकुल बोलते हैं। तो ऐसे गोकुल मतलब गायों का जो कुल है। जैसे अब नंद बाबा के पास ही नौ लाख गाय हैं, है ना, और भी लोग वहाँ रहते हैं, और भी गाय चराने वाले लोग रहते हैं, गोप रहते हैं वहाँ, तो कितनी लाखों लाखों गाय वहाँ पे होंगी। तो ऐसे भगवान जो है Yasoda भी भय, Yasoda के भय से, है ना, वो क्या हो गया, Yasoda का भय क्यों हो गया, है ना, वो उसको हम चर्चा करेंगे आगे चल के। लेकिन उसमें क्या हुआ, Yasoda का भय से क्या हुआ, उलुकला धावमानम, धाव जैसे हम बोलते हैं ना हिंदी में धावक, रनर को, रनर जो दौड़ते हैं, रनर को बोलते हैं धावक। तो भगवान एक धावक बन गए, हाँ, दौड़ने लगे, हाँ, और उनको उल्लुक में ये बाँध दिया गया। परामृष्टम, है ना, उनको पीछे से पकड़ लिया गया या उनको कैच कर लिया गया। आत्यम ततम द्रुत्य गोप्या, किसके द्वारा, गोप्या, गोपी के द्वारा, गोपी यानी कि Yasoda के द्वारा, जो उनसे तेज भागी। तो ये कैसे हुआ, इसमें क्या था, वो डिटेल हम लोग नेक्स्ट टाइम देखेंगे। आज इनको परपट को चर्चा करने में समय लग गया, लेकिन ये इससे कई सारे महत्वपूर्ण लेसन हैं एक्चुअली। इसलिए एक्चुअली वैसे तो हरि अनंत हरि कथा अनंता, जितना ज्यादा आप भागवत पर चर्चा करें वो सम, कम है। हमारी बुद्धि और हमारा समय दोनों कम है। ऐसे बताते हैं कि हमारे पास जो भागवत है यहाँ पे उसमें अट्ठारह हजार श्लोक हैं, लेकिन अगर हम जाएँगे स्वर्ग लोक में तो एक लाख श्लोक हैं, है ना। ऐसे बहुत भगवान के लीला को डिटेल में वर्णन किए गए हैं और बहुत सारे अलग अलग आचार्यों ने उसको बताया है, है ना। भूवि गृणंती भूरी भूरी दा जना, तो सारे पृथ्वी पर सारे लोगों पे जो महान महान व्यक्ति हैं वो इसका प्रचार प्रसार करते हैं, उसको समझाते हैं। ठीक है, हरे कृष्णा। देखते हैं किसी का कोई प्रश्न है क्या। सुरेश प्रो का प्रश्न है कि वो आठ स्पेशल गायों का नाम क्या है? <laughs> मुझे नहीं पता, लेकिन एक दो कुछ बछड़ों का नाम तो आता है जब भगवान छोटे थे। अब ये जो अभी तो भगवान बछड़ा भी नहीं चढ़ा रहे हैं, जब भगवान पांच साल के हो जाएँगे, पांच साल के बाद उनको बछड़े दिए जाएँगे आ, उनको वो करने के लिए, या नहीं सॉरी पांच साल के बाद आ, जो गोपाष्टमी आती है, I think पांच साल के बाद ही शायद, तब उनको शायद दिया जाएगा अलग अलग गायों का शायद ऐसा कुछ, लेकिन उनके नाम तो मुझे नहीं मालूम, अगर होगा तो मैं पता करने का प्रयास करूंगा। ठीक है, और कोई कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ प्रश्न, कुछ कमेंट?
किसी का कुछ कहना है? कुछ नहीं? ओके तो ये जो दामोदर अष्टकम है, इसको आप लोग रोज गा सकते हैं अपने परिवार के साथ और बहुत इसका अच्छा, बहुत ही गहरा अर्थ है। तो इसको पढ़ें, इसको समझने का प्रयास करें और अगर हम थोड़ा बहुत भी पालन कर पाए तो हमारा जीवन सार्थक रहेगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा। श्री श्री जशोदा दामोदर भगवान की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।